हेलो एवरीवन, FinStocks में आपका स्वागत है, जहां हम बात करते हैं अक्सर फाइनेंस की, इन्वेस्टिंग की, साथ बात करते हैं Trading की। अगर आपको stock market के साथ अपडेट रहना है तो मेरे Channel को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बगल में घंटी का आइकन आ रहा होगा उसको भी दबाना ना भूले, ताकि कोई भी फाइनेंस की लेटेस्ट रिलेटेड अपडेट मिस ना हो। आपसे माफी मांगना चाहूंगा, वीडियो थोड़ी दिन से डिसकंटिन्यू है, अभी मैं चाहूंगा कि वीडियो कंटिन्यू हो। तो चलिए आज का हम लोग जो स्टॉक यहाँ पर रहने वाला है उसके बारे में पहले जान लेते हैं। आज हम लोग Infosys लिमिटेड के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, स्टॉक की ब्रीफिंग देखने वाले हैं और मेरे हिसाब से इसमें एक नेगेटिव सा पैटर्न बन रहा है। बाई होल्ड और सेल रिकमेंडेशन पे थोड़ी सी हमारी चर्चा होगी। जिनके पास पहले से क्वांटिटी है उनको क्या करना चाहिए, कॉशियस कहाँ पे होना चाहिए, हर एक पॉइंट पे मैं बताऊंगा और ट्रेडर को इंट्राडे में क्या करना चाहिए वो सारा चीज बताऊंगा। सीधे आपको nse की वेबसाइट पर पहले लेकर आऊंगा और आज के परफॉर्मेंस की बात यहाँ पे जरूर बनती है। आज के परफॉर्मेंस की बात करें, लगभग शेयर डेढ़ परसेंट के आसपास, मतलब सवा परसेंट के आसपास टूटा है, यानी 1.19% आपको टूटते हुए दिखा शेयर। स्टॉक की ओपनिंग की बात करें, यानी प्रीवियस क्लोजिंग की अगर देखें हम लोग तो अठारह सौ बिरासी रुपये पंचानवे पैसा था, थोड़ी सी हल्की सी ऊपर की ओपनिंग होती है और स्टॉक जो है ऊपर की तरफ जाता भी है, छह रुपए ऊपर जाता है, बट सस्टेन नहीं कर पाता है और नीचे की तरफ दौड़ लगाता हुआ आता है और अठारह सौ संतावन रुपए का एक लोवेस्ट प्राइस लगाता है। फिर उसके बाद अपर की तरफ थोड़ी सी बढ़ के क्लोजिंग देता है अठारह सौ इकसठ रुपए दस पैसे। ये क्लोजिंग अगर आप देखोगे तो यहाँ पे सेलिंग प्रेशर सा हमें दिख रहा है, क्योंकि ऑर्डर बुक में क्वांटिटी जो है लगभग लगभग यहाँ पे 3000 क्वांटिटी की सेलिंग, 2855 क्वांटिटी आप मान के चल सकते हो, रफली, रफली 3000 क्वांटिटी की सेल ऑर्डर लगे हुए हैं, सेल ऑर्डर एग्जीक्यूटेड है। अब हम बात करते हैं वॉल्यूम की, तो वॉल्यूम अच्छा खासा हुआ है यहाँ पे, मान के चल सकते हो fifty four lakh seventy two thousand, उसके बाद thirty three lakh fifty two thousand की डिलीवरी उठाई है, यानी यहाँ पे कुछ हमें शेयर कहना चाह रहा है 61% की डिलीवरी है। डिलीवरी परसेंटेज के हिसाब से देखें तो काफी पॉजिटिविटी हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो क्या हम सिर्फ डिलीवरी परसेंटेज से सब कुछ आंक ले? जी नहीं, हमें अभी न्यूज भी देखना है, उसके बाद चार्ट पैटर्न पे लेके चलूंगा और वहां पर हम लोग कुछ डिकोड करने की कोशिश करेंगे, उससे हमें डायरेक्शन मिलने वाला है कि हमें क्या करना है इसे स्टॉक में। पहला जो न्यूज निकल के आ रहा है वो यहाँ पे काफी लगभग आप मान के चलो कि थोड़ी सी नेगेटिव, न्यूट्रल टू नेगेटिव आप मान सकते हो, न्यूट्रल भी बोल सकते हो और नेगेटिव भी बोल सकते हो। Infosys shifting services from Russia to other global delivery centres, यानी कि रसिया को मतलब क्या कर रहा है Infosys कि रसिया से अपना जो वर्क पावर है, वर्क जो सेंटर्स हैं उनको शिफ्ट कर रहा है किधर को, तो वो अदर ग्लोबल, अदर ग्लोबल यानी यूरोपियन आप मान सकते हो, लाइक यूरोपियन जगहों पे, एशियन जगहों पे शिफ्ट कर रहा है। अब इसका न्यूट्रल सेंटिमेंट ये हुआ कि इनके पहले से सेंटर जहाँ बना हुआ है वहाँ पे शिफ्ट कर रहे हैं। रसिया से थोड़ा सा इनका रेवेन्यू पहले से भी कम है, ठीक है। लेकिन इसका नेगेटिव इंपैक्ट क्या हुआ कि रसिया एक बहुत बड़ा कंट्री है, ठीक है। लैंड वाइज देखा जाए तो वैसे भी काफी अच्छा, मतलब यूएसएसआर के वाली कंट्रीज जो है ना बहुत बड़ी कंट्री है, ठीक है। तो वहाँ पे एक बहुत बड़ा जो इसका रेवेन्यू सेगमेंट है वो छूटने वाला है, ठीक है। Sources says, says Infosys is transitioning services from Russia to other global delivery center but did not elaborate on any details. यानी कि यहाँ पे डिटेल्स नहीं बताई इन्होंने, बट ये नेगेटिव न्यूज आप मान के चल सकते हो, ठीक है, क्योंकि ये एक मेजर कंपनी है और मेजर कंपनी वहाँ से अपना रुख मोड़े तो ये एक सोचने वाली बात हो जाती है। अब हम आगे बात यहाँ पे करें तो आप न्यूज देख सकते हो। अगला न्यूज जो है वो मतलब, अ, लाइक थोड़ा सा एक पॉजिटिविटी की तरफ दर्शा रहा है और यहाँ पे देख सकते हो IT to outperform this year also, three large cap and mid cap to bet on. Siddharth Khemka का कहना है यहाँ पे कि आईटी सेगमेंट जो है वो फिर से यहाँ पे हमारे फोकस में रहने वाला है, आउट परफॉर्म करने वाला है। किसको आउट पर, कभी भी आउट परफॉर्म वाली जो सेंटेंस यूज होती है वो निफ्टी के टर्म में होती है या फिर इंडाइसेस के टर्म में होती है। तो यहाँ पे इनका नितिन जो सिद्धार्थ खेम-, खेमका है, इनका कहना है कि निफ्टी को ये आउट परफॉर्म करने वाला है। कौन कौन से शेयर होने वाले हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे निफ्टी का भी नाम, Infosys का भी नाम यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है। और इनका क्या सीधा सीधा मानना है कि जो ये कंपनी है ये यहाँ पे जो है अच्छा खासा यहाँ पे आउट परफॉर्म करने वाली है। विल, देखिए IT sector to come into focus after pandemic, यहाँ पे आपको सबको पता है एक्सेलरेट भी हुआ। और यहाँ पर we like Infosys our best preferred pick within IT space. इनका जो कहना है कि अगर हमें आईटी स्पेस में पिक करना है तो Infosys पिक करना है। काफी अच्छी न्यूज है। तो एक अच्छी न्यूज, एक बुरी न्यूज। ये वाली बुरी न्यूज है जो रेवेन्यू के प्रोस्पेक्ट से है और शॉर्ट टर्म में है, ठीक है। Infosys इतनी बड़ी कंपनी है ना, थोड़ा बहुत मतलब नॉर्मलाइज्ड कर सकती है, बट ये इंपैक्ट करेगा इस स्टॉक को, ठीक है। अब हम आते हैं अपने चार्ट पैटर्न पे। चार्ट पैटर्न पर पहले मैं 15 मिनट की कैंडल पे लगाया हूँ, 15 मिनट हटा देता हूँ और फिर हम लोग देखेंगे यहाँ पे। तो कल का जो टूटा था वहाँ पे वॉल्यूम आज के मुकाबले कम हुआ है, यानी कि थोड़ा सा और वॉल्यूम हमें देखने को मिल सकता है। हो सकता है यहाँ पे थोड़ा सा और वॉल्यूम 3.7 मिलियन तक वॉल्यूम गिर जाए और प्राइस यहाँ पे और हमें लोएस्ट सपोर्ट जो है यहाँ पे सपोर्ट अभी देख सकते हो, करंट सपोर्ट जो है 1853 का सपोर्ट यहाँ पे लगभग 1850 का जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पे निकल के आ रहा है। क्या निकल के आ रहा है? 1850, 1850 का एक सपोर्ट जो है वो काफी स्ट्रॉन्ग इस स्टॉक के लिए निकल के आ रहा है।
अब हम लोग पैटर्न भी देखेंगे, उससे पहले अगर आरएसआई इंडेक्स की बात करें तो आरएसआई यहाँ पे स्ट्रॉन्ग उतना तो नहीं बोल सकते बट न्यूट्रल टू स्ट्रॉन्ग बोल सकते हैं। 53 का आरएसआई इंडेक्स है, काफी लगभग हेल्दी है, ठीक है। अपने ऑल टाइम हाई को ये अटेम्प्ट किया, बट यहाँ पे देख सकते हो इसने रेसिस्टेंस भी फेस कर लिया और यहाँ से थोड़ी सी हमें गिरावट दिखा रहा है अभी। अगर यहाँ से ये ब्रेकआउट दिखाता है तो काफी अच्छा परफॉर्मेंस हमें दिखा सकता है आने वाले फ्यूचर टाइम्स में। अब हम आते हैं 15 मिनट की कैंडल्स या फिर लगभग हम लोग देखना चाहें यहाँ पे 10 मिनट की कैंडल्स पे कुछ प्रिडिक्शन करने की कोशिश करते हैं। देखिए यहाँ से स्टॉक ने क्या किया, आप देख सकते हो शॉर्ट टर्म मूविंग एवरेज ने लॉन्ग टर्म मूविंग एवरेज को काटा और यहाँ से गिरावट चालू हो गई। आपको पहले से भी बताया हुआ है कि जब भी short term moving average long term moving average को कट करेगी ऊपर जाके तो स्टॉक बुलिश हो जाएगा, और अगर नीचे कट करेगी तो शॉर्ट टर्म के लिए बेरिश हो जाएगा। तो ये स्टॉक यहाँ पे थोड़ा सा बेरिश मोमेंटम दिखा रहा है, बट हाँ यहाँ पे आप देख सकते हो ये स्टेबिलिटी भी नजर आ रही है। ये जो पैटर्न यहाँ पे बन रहा है आपको मैं दिखाना चाहूंगा, ये एक स्टेबिलिटी वाला पैटर्न बन रहा है। तो यहाँ से या दो चीज हो सकती है, या तो बहुत ज्यादा टूट जाए या फिर इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर जाए, यानी 1867, 1867 के ऊपर। आप पॉइंट नोट कर लीजिएगा अगर आप इंट्राडे ट्रेडर हो तो 1867 के ऊपर अगर क्लोजिंग देती है ये स्टॉक तो काफी बुलिश हो जाएगा ये स्टॉक शॉर्ट टर्म के लिए। और इसके लिए जो ऊपर का लेवल है वो 1882 तक के लिए ओपन हो जाएगा, जो कि पिवट लेवल भी हो जाता है, ठीक है। अब हम सपोर्ट रेसिस्टेंस की बात कर लेंगे तो आप लोगों को सपोर्ट का लेवल तो मैंने बता दिया, रेसिस्टेंस का लेवल 1867 यहाँ पे होने वाला है, उसके बाद 1871 पिवट के अकॉर्डिंग, उसके बाद 1882, तीन रेसिस्टेंस बता दिया। अब फिबोनाची के लेवल्स और वॉल्यूम देख लेते हैं। वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम काफी लो आप मान के चल सकते हो, यानी गिरावट में वॉल्यूम उतना ज्यादा वॉल्यूम पार्टिसिपेशन नहीं है, प्लस में डिलीवरी ज्यादा है। आप देख सकते हो डिलीवरी काफी जल्दी 61% की डिलीवरी है, ठीक है, वॉल्यूम के हिसाब से। लेकिन अगर देखा जाए बाकी दिनों में तो डिलीवरी लगभग सेम ही है। तो आज का जो है वॉल्यूम कम हुआ है, गिरावट हुई बट वॉल्यूम कम हुआ, यानी गिरावट में पब्लिक को उतना ज्यादा पैनिक क्रिएट नहीं हुआ। पैनिक जब क्रिएट नहीं होता तो स्टॉक क्या करता है, अच्छा खासा रिटर्न देता है। यानी कि अब यहाँ से हो सकता है कि बड़े प्लेयर्स माल उठा रहे हो, उसके बाद स्टॉक जो है सीधे यहाँ से चेंज हो जाए। अब अगर हम आगे आके देखें, लगभग लाइक अभी हम लोग बात करना चाहेंगे फिबोनाची के, तो फिबोनाची के लेवल्स अगर हम लोग देखना चाहें तो आप देख सकते हो सीधे हम लोग सपोर्ट रेसिस्टेंस की बात करेंगे तो 1890 का यहाँ पे आर वन जो है वो निकल के आ रहा है, ठीक है। उसके बाद अठारह सौ पंचानवे का are to निकल के आ रहा है और 1902 का यहाँ पे आर थ्री निकल के आ रहा है। बात करें सपोर्ट की तो 1875 का सपोर्ट, 1870 का सपोर्ट, अठारह का सपोर्ट, बट करेंटली इन सब लेवल्स के वो नीचे है, तो सबसे क्रूशियल सपोर्ट यहाँ पे हो जाता है आपको 1782, जो कि 50 डे मूविंग एवरेज है और आपको अभी मैंने बताया भी, ठीक है। अब हम आते हैं टारगेट की वाइज की बात कर ले तो टारगेट पहले कम्युनिटी फोरम की बात करेंगे लाइक इन्वेस्टर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो 83 और 2 लगभग 85% इन्वॉल्व और 15% सेल की रिकमेंडेशन हमें मिल रही है। टारगेट की बात करें तो लगभग आपको यहाँ पे 2300 का टारगेट मिलने वाला है हर एक, लाइक शेयर खान ने भी यहाँ पे देखिए 2300 का टारगेट दिया हुआ है। जियोजीत फाइनेंशियल सर्विसेज ने भी यहाँ पे 2300 का, आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने भी 2300 का टारगेट दिया हुआ है, यानी 2300 आप मान के चल सकते हो मैक्सिमम अप्रोच टारगेट यहाँ पे। अब मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, देखिए सीधी सी बात बता रहा हूँ, यहाँ पे मुझे चाहिए एक सपोर्ट लेवल। जब तक ये सपोर्ट लेवल तक गिरेगा नहीं मैं यहाँ पे पोजीशन बनाऊंगा नहीं, तो मैं थोड़ा सा वेट एंड वॉच सिचुएशन में रहूंगा, और या फिर ऊपर 1867 के ऊपर चला है तो मैं एक स्विंग यहाँ पे ट्रेड ले सकता हूँ। इन्वेस्टमेंट के लिए आपको DISCLAIMER दे दूं, ये स्टॉक ऑलरेडी मेरे पोर्टफोलियो में है और काफी लो लेवल से है, मेरा एवरेज भी काफी अच्छा है, एवरेज मेरा 1100 के आसपास का है, तो वहां से मैं काफी अच्छे प्रॉफिट पे हूं। तो मैं अपने लॉन्ग टर्म वाले पोर्टफोलियो से इसको बेचने वाला नहीं हूं, ना ही उसमें अभी क्वांटिटी ऐड करने वाला हूं। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर किसी नए वीडियो में, तब तक बाय बाय, टेक केयर, सब खैर, आओ अपना ख्याल रखें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।